बहुत लोग मुझे ये क्वेश्चन पूछ रहे हैं कि फेस आईडी के बिना वाले आईफोन्स लेना चाहिए या फिर नहीं लेना चाहिए। आइए आपको इसका जवाब देता हूं मैं। अब ये दोस्तों फेस आईडी फेल वाली iPhone क्या होती है या विदाउट फेस आईडी वाली iPhone क्या होती है। आईफोन्स के अंदर एक तो ये फेस आईडी वाले iPhone आते हैं, दूसरे होम बटन वाले iPhone आते हैं। फेस आईडी वाले iPhone के अंदर जिसके अंदर ये नॉच होता है उसके अंदर कोई भी जो है फिंगरप्रिंट स्कैनर नहीं होता है। तो इसको अनलॉक करने के दो मेथड्स है, एक तो आप स्वाइप अप करके फेस आईडी स्कैन करके अनलॉक करो और दूसरा तरीका है अपना पासकोड एंटर करके इसको अनलॉक करो। फेस आईडी के बिना वाला iPhone आपको सस्ते में मिल जाएगा। उसका ट्रेड ऑफ सबसे पहला ये है कि आपको फेस आईडी नहीं है, इसका मतलब है हर बार अनलॉक करने के लिए पासकोड डालना पड़ेगा। लेकिन यहाँ पे दोस्तों कुछ सीरियस इश्यूज भी होते हैं फेस आईडी के बिना वाले आईफोन्स के अंदर। जैसे यहाँ पे फेस आईडी डैमेज होने का रीजन क्या है, क्या ये वाटर डैमेज की वजह से हुआ है या फिर गिरने की वजह से हुआ है। गिरने और वाटर डैमेज दोनों ही की वजह से दूसरे इंटरनल कंपोनेंट्स भी जो है खराब हो जाते हैं और फेस आईडी फेल वाले आईफोन्स के अंदर बैटरी का भी इशू आता है, तो बेटर है इससे दूर रहे।